Hello friends, welcome back to my channel Indian kitchen. तो आज हम बनाने वाले हैं सत्यनारायण भगवान का महाप्रसाद एकदम परफेक्ट माप के साथ, और आपको सूजी को कितनी देर रोस्ट करना है सारी टिप्स और ट्रिक्स के साथ हम बनाएँगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें कौन सी सूजी लेनी है। तो यहाँ पे मैंने मोटी वाली सूजी ली है। जब भी आप सूजी का शीरा बनाएं तब इस तरह की मोटी वाली सूजी ही लीजिए। तो एक कप सूजी के सामने मैंने एक कप घी ले लिया है और एक कप मैंने शुगर ले ली है। हमें यहाँ पे पतली वाली सूजी बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है। अब हम यहाँ पे दूध भी ले लेते हैं। तो एक कप सूजी के सामने हमें तीन कप दूध ले लेना है। सत्यनारायण का जो महाप्रसाद है वो दूध में ही बनता है। अगर आप दूध की बजाय पानी का यूज़ करना चाहते हैं तो आप तीन कप पानी ले लीजिए, या तो आप आधा पानी और आधा दूध ले लीजिए, लेकिन जो मेजरमेंट है वो आपको परफेक्ट रखना है। अगर आपके पास इस तरह के कप नहीं है तो आप कोई घर की रही कटोरी से ही नाप ले लीजिए। दूध को अब हमें गर्म कर लेना है। तो दूध में करीबन एक उबाल आए तब तक हम इसे गर्म करेंगे। हमें इसे ज़्यादा गर्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ज़्यादातर हम क्या मिस्टेक करते हैं, जब भी दूध गर्म करते हैं तब भी उसमें हम शुगर ऐड कर देते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे शुगर ऐड नहीं करनी है। दूध गर्म हो चुका है, अब हम सूजी को रोस्ट कर लेंगे। तो एक कप घी ले लिया है मैंने, उसके अंदर हम सूजी ऐड कर देंगे एक कप जितनी। सूजी को हमें मीडियम फ्लेम पे ही रोस्ट करना है, हाई फ्लेम पे रोस्ट नहीं करना है। अगर हम इसे हाई फ्लेम पे रोस्ट करेंगे तो वो जल्दी से कलर इसका चेंज हो जाएगा और वो अच्छे से रोस्ट भी नहीं होगी। सूजी का जो एक एक दाना है वो अच्छे से फूल जाए, उसी तरह हमें रोस्ट करना है। अब हमारी सूजी एकदम परफेक्ट तरीके से रोस्ट हुई है या नहीं, उसका पता आपको कैसे चलेगा? तो उसके लिए आप देख सकते हैं कि हमारी जो सूजी है उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो एकदम हल्की हो जाएगी। सूजी है जब आप हिलाएंगे तो एकदम हल्की लगेगी और उसकी जो क्वांटिटी है वो भी करीबन दोगुना हो जाएगी। जितनी हमने सूजी ली है उससे करीबन ज़्यादा हो जाएगी। तो हमारा एक एक दाना अच्छे से फूल गया है। अब हम ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। तो ड्राई फ्रूट्स हमें अभी ऐड कर देना है ताकि वो अच्छे से घी में रोस्ट हो जाए और उसका टेस्ट है वो भी बहुत ही अच्छा आएगा। अब हमारा ड्राई फ्रूट्स भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। तो हमने जो दूध गर्म करके रखा था उसे ऐड कर देंगे। हमें सारा दूध एक साथ ऐड कर देना है। अगर आप चाहें तो इस वक्त थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम को बंद कर सकते हैं और वापस से शुरू करने के बाद आप इस तरह से कंटिन्यूस हिलाते रहेंगे।
जिससे हमारा जो सूजी का हलवा है वो एकदम अच्छे से तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि हमारा जो दूध है वो सूजी ने एकदम एब्जॉर्ब करना शुरू कर दिया है और एकदम एब्जॉर्ब भी कर लिया है अब, और हमारा शीरा अच्छे से ठीक हो गया है। हमने इसमें शुगर ऐड नहीं की है, तो लास्ट में इसे शुगर भी ऐड कर देंगे। तो सूजी के हलवे में हमें हमेशा लास्ट में ही शुगर ऐड करनी है। तो हम इलायची पाउडर और सूजी को, सूजी में शुगर ऐड कर देंगे। जैसे ही हम शुगर ऐड करेंगे तो हमारी सूजी है वो वापस से थोड़ी सी पतली हो जाएगी, मतलब ये वापस से थोड़ा सा लिक्विडी फॉर्म में आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं इसी तरह हो जाएगी। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने इसमें शुगर ऐड की है इसीलिए ऐसा हुआ है। थोड़ी देर ऐसे ही हिलाते रहना है और आप देख सकते हैं कि वापस हमारा जो सूजी का शीरा है वो एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। तो इस तरह से हमारा सूजी का शीरा बनके तैयार हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और ले लेते हैं सर्विंग बाउल में। तो जब भी सूजी का शीरा बनाए तब हमें उसे एकदम अच्छे से रोस्ट करना है और जो मेजरमेंट है वो परफेक्ट होगा। तो आप पहली बार भी बना रहे हैं तब भी आपका सूजी का शीरा बहुत अच्छा बनेगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू में रहे बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए।